हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को। आज का ये क्लास नंबर 12 है। इससे पहले 11 क्लास आप सभी कर चुके हैं। अगर आपने वो क्लास नहीं देखे हैं तो उन्हें भी आपको देखना है और जो प्लेलिस्ट हमने आपको बताई है वो सभी प्लेलिस्ट आपको तैयार करनी है। जो भी साथी क्लास में आ चुके हैं आप सभी एक बार शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। और अभी हमने कुछ समय पहले एक वीडियो आपको दिया था, शायद आप सभी ने देखा होगा। जिन बच्चों ने इस वीडियो को नहीं देखा है तो इसे आप देख लेना। यहाँ पर CCC एग्जाम देने का कंप्लीट प्रोसेस आपको समझाया गया है। आप CCC एग्जाम कैसे देते हैं, CCC एग्जाम देते समय आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी है, पूरी यहाँ पर एक कंप्लीट जानकारी दी गई है। और जब आप CCC एग्जाम देते हैं वहाँ पर किस प्रकार से आपके सामने स्क्रीन आता है, तो यहाँ पर एक डेमो स्क्रीन बनाकर आपको पूरा समझाया गया है। तो इस वीडियो को आप अवश्य देखें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पर आपसे पूछा है Calc में आप किस शॉर्टकट कुंजी को नंबर फॉर्मेट को डेट में बदलने के लिए दबाते हैं। यानी कि अगर आप किसी सेल में कोई नंबर फॉर्मेट लगा है, अब उसको आप डेट में बदलना चाहते हैं तो किस शॉर्टकट की का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर शॉर्टकट की आपको बतानी है, कौन सी शॉर्टकट की से आप नंबर फॉर्मेट को डेट फॉर्मेट में चेंज कर सकते हैं। देखिए, आप सेल को फॉर्मेट कर सकते हैं। जो सेल होता है, छोटा सा बॉक्स होता है, इसके अंदर आप किस प्रकार का कंटेंट चाहते हैं, यानी जब यहाँ पर आप कुछ लिखें तो वो डेट वैल्यू में आए या फिर वो नंबर में आए या फिर वो परसेंट में आए, तो इस प्रकार से आप सेल का सेल को फॉर्मेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर शॉर्टकट की पूछी है कि अगर आप नंबर फॉर्मेट से डेट में बदलना चाहते हैं तो क्या करना होता है। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा कंट्रोल शिफ्ट और 3। आपको बस कंट्रोल शिफ्ट और 3 प्रेस करना होता है, नंबर फॉर्मेट से डेट फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पर कुछ शॉर्टकट की हैं जो आपको याद रखनी है। जब आपसे पूछें कि जनरल में चेंज करने के लिए क्या होता है तो कंट्रोल शिफ्ट 6 होता है। इससे क्या होगा, जनरल हो जाएगा। नंबर फॉर्मेट में कंट्रोल शिफ्ट 1 होता है। परसेंट में अगर आपको चेंज करना है कंट्रोल शिफ्ट 5 हो जाएगा। करेंसी के लिए कंट्रोल शिफ्ट 4 हो जाएगा। और जैसा कि अभी आपसे सवाल हुआ था डेट के लिए तो कंट्रोल शिफ्ट 3 हो जाएगा, इससे आपका डेट में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो शॉर्टकट की हैं ये आपको याद रखनी होगी। अगला सवाल है, किसी पसंदीदा वेबसाइट को अपने ब्राउजर में सहेज कर त्वरित रूप से एक्सेस करने का एक तरीका है। किसी पसंदीदा वेबसाइट, किसी पसंदीदा वेब पेज को अपने ब्राउजर में आप सेव करना चाहते हैं, है ना, उसे सहेज कर त्वरित रूप से एक्सेस करने का एक सही तरीका क्या हो सकता है? कुकी, बुकमार्क, यूआरएल या इसमें से कोई नहीं।
तो आप क्या कर सकते हैं, उस पेज को बुक मार्क कर सकते हैं और फिर आगे कभी भी उसको देखना चाहें देख सकते हैं। जैसे मान लिया आप किसी वेबसाइट पर किसी एक पर्टिकुलर पेज पर कुछ पढ़ रहे थे और अब आपको अभी नहीं पढ़ना है, कुछ समय के बाद पढ़ना है, या फिर आप ये चाहते हैं कि ये जो वेब पेज है ये आपके मोबाइल फ़ोन में, आपके कंप्यूटर में सेव हो जाए, तो आप अपने ब्राउज़र में क्या कर सकते हैं, उसे बुक मार्क कर सकते हैं और फ्यूचर में जब कभी उसी पेज पर जाना चाहें तो बुक मार्क से फिर आप उसी पेज पर जा सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर हमारा आंसर वी हो जाएगा। अगला सवाल है, विंग एक वेब सर्च इंजन है जिसका स्वामित्व और संचालन याहू, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल और एप्पल इनकॉर्पोरेशन, यानी कि विंग एक वेब सर्च इंजन है, इसका स्वामित्व और संचालन किसके पास में है? तो यहाँ पर हो जाएगा माइक्रोसॉफ्ट। किसके पास है? माइक्रोसॉफ्ट के पास है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर में आप लोग बताएंगे किसी स्लाइड में टेक्स्ट, इमेज, चार्ट कहाँ पर होल्ड किए जाते हैं। किसी स्लाइड, और जब बात स्लाइड की होती है तो आप समझ जाएंगे यहाँ पर बात आपसे हो रही है Libreoffice Impress की, या फिर बात हो रही है आपकी पावर पॉइंट से, है ना, पावर पॉइंट। क्योंकि आपको पता है आपके ट्रिपल सी एग्जाम में, आपके सिलेबस में Libreoffice Impress को शामिल किया गया है एज ए प्रेजेंटेशन, तो मोस्टली सवाल आपके यही से बनेंगे Libreoffice Impress से। तो कह रहे हैं किसी स्लाइड में टेक्स्ट, इमेज, चार्ट कहाँ पर होल्ड करते हैं, तो आंसर हो जाएगा प्लेस होल्डर में। देखिए अगर हम बात करते हैं किसी स्लाइड की, तो आपने देखा होगा जब आप स्लाइड पर काम करते हैं, Libreoffice Impress में काम करते हैं, तो यहाँ पर एक स्लाइड के अंदर कुछ इस प्रकार से आपको दिखाया जाता है, इसको बोलते हैं प्लेस होल्डर। यहाँ पे लिखा होता है ऐड टू टाइटल, है ना, क्लिक टू ऐड टाइटल, ऐसे कुछ लिखा होता है। तो ये क्या होते हैं, ये होते हैं आपके प्लेस होल्डर। इस पर आप क्या कर सकते हैं, कोई इमेज लगा सकते हैं, कोई टेक्स्ट लिख सकते हैं, ये सारा काम यहाँ पर आप कर सकते हैं। तो इसे कहा जाता है place holder. Option number B यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है, Libreoffice में वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर का नाम बताइए। Libreoffice में अगर आपसे पूछें कि वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर कौन सा है, तो Calc, Impress और Writer में वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर कौन सा है ये आप बताएंगे। तो यहां पर हो जाएगा option number C, Writer. Writer क्या है, एक वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर है, याद रखना है, एक वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर है आपका Writer. Impress क्या है, Impress एक प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है। और Calc क्या है, Calc आपका एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है, स्प्रेडशीट। तो याद रखना है Calc स्प्रेडशीट हो जाएगा, Impress प्रेजेंटेशन हो जाएगा और Writer वर्ड प्रोसेसर हो जाएगा। अगला सवाल है, बाय डिफॉल्ट आपका डॉक्यूमेंट डैश मोड में प्रिंट होता है। जब आप Libreoffice Writer में किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करते हैं तो बाई डिफॉल्ट वो किस मोड में प्रिंट होता है? Landscape mode, portrait mode, print preview या फिर इसमें से कोई नहीं। तो अब आपको यहाँ पर सही जवाब करना है, क्या होगा। और जो बच्चे अभी भी क्लास से जुड़े हैं, आप सभी सबसे पहले क्लास को एक बार शेयर कर दें, और जिन बच्चों ने क्लास को लाइक नहीं किया है तो सभी बच्चे क्लास को लाइक अवश्य कर दें। ओके, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पोर्ट्रेट मोड में। देखिए बाई डिफॉल्ट की यहाँ पर बात की गई है, यानी कि जब आप Libreoffice Writer में कुछ वर्क करते हैं और फिर प्रिंट करते हैं तो बाई डिफॉल्ट ये पोर्ट्रेट मोड में प्रिंट होता है। जब आप पेपर को देखिए, पेपर पर जब आप प्रिंट करते हैं तो आपका जो ए फोर साइज का पेपर होता है कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक है, ऐसा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इसे कहते हैं पोर्ट्रेट मोड। अगर इसको घुमा देंगे इस प्रकार से, अगर आप पेपर को रख देंगे तो ये आपका किस मोड में हो जाएगा, ये आपका लैंडस्केप मोड में हो जाएगा और ये पोर्ट्रेट मोड में हो जाएगा। तो जब आप बाई डिफॉल्ट प्रिंट करते हैं तो ये पोर्ट्रेट होता है, बट अगर आप चाहते हैं तो आप इसे लैंडस्केप मोड में भी प्रिंट कर सकते हैं। अगला सवाल है, पीपीएफ का अभिप्राय है, यानी पीपीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? पीपीएफ स्टैंड्स फॉर, ये भी सवाल एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो पीपीएफ का फुल फॉर्म आपको बताना होगा। पीपीएफ का मतलब होता है पब्लिक प्रोविडेंट फंड। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पब्लिक प्रोविडेंट फंड, ये पीपीएफ का फुल फॉर्म होता है। अगला सवाल है, Libreoffice Writer में थिसारस की शॉर्टकट की क्या होती है? थिसारस की शॉर्टकट की आपको बतानी है। Libreoffice Impress, Libreoffice Writer की बात की गई है, Libreoffice Writer में थिसारस की शॉर्टकट की क्या होती है? तो यहाँ पर हो जाएगा आपका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, कंट्रोल के साथ में एफ सेवन। थिसारस के लिए कंट्रोल एफ सेवन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और ये आपको कमांड कहाँ मिलती है? टूल्स मेनू के अंदर। याद रखना है, टूल्स मेनू के अंदर ही आपको स्पेलिंग चेक की कमांड मिलती है, जिसके शॉर्टकट की एफ सेवन होती है। आपको ऑटोमेटिक स्पेलिंग चेक की कमांड मिलती है, ऑटोमेटिक स्पेल चेक की कमांड मिलती है, जिसकी शॉर्टकट की शिफ्ट के साथ में एफ सेवन होती है। और आपको यहाँ पर थिसारस की भी कमांड मिलती है, जिसके शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ में एफ सेवन होती है, कंट्रोल एफ सेवन होती है। अगला सवाल है, पिन का फुल फॉर्म क्या होता है? पिन का पूरा नाम आप सभी बताएंगे, बताइए पिन का पूरा नाम क्या होता है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर। पिन का फुल फॉर्म होता है पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा मॉड्यूलेशन और डिमॉड्यूलेशन करता है? Which of the following performs modulation and demodulation? CPU यानी central processing unit, modem, router या नन ऑफ these. तो इसमें से कौन सा है जो मॉड्यूलेशन और डिमॉड्यूलेशन करता है? तो यहाँ पर आपका आंसर होगा modem, option number B correct answer हो जाएगा। अगला सवाल है यूटीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? What is the full form of UTR? UTR का फुल फॉर्म आपको बताना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब आप आरटीजीएस या फिर एनईएफटी से आ, कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, किसी को पैसे भेजते हैं, तो एक यूटीआर नंबर जनरेट होता है, ठीक है। तो इसे क्या बोलते हैं? Unique transaction reference. Unique transaction reference ये नंबर होता है जिसे यूटीआर का नाम दिया गया है। और जब आप एनईएफटी करते हैं तो यूटीआर नंबर 16 डिजिट का होता है, और अगर आप आरटीजीएस करते हैं तो ये 22 कैरेक्टर या 22 डिजिट का होता है। तो ये भी आपको पॉइंट नोट करके रखना है। अगला सवाल है डीईएस का पूरा नाम क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होता है? डीईएस का फुल फॉर्म क्या होता है? यहां पर हो जाएगा डेटा इंक्रिप्शन स्टैंडर्ड। ये डीईएस का फुल फॉर्म होता है data encryption standard. Option number B आपका सही आंसर है। अगला सवाल पूछा गया है विंडो एक्सपी किस वर्ष जारी किया गया? विंडो एक्सपी कब लॉन्च किया गया, कब जारी किया गया? विंडो एक्सपी क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज का एक ऑपरेटिंग सिस्टम है और इसको लॉन्च किया गया है 2001 में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 2001 में इसे लॉन्च किया गया है। देखिए यहाँ पर विंडोज के सभी वर्जन आपके सामने हैं। जैसे विंडोज 1.0 की बात करें तो 20 नवंबर 1985 को लॉन्च किया गया था। विंडोज 2.0 की बात करें तो उन्नीस सौ सत्तासी में लॉन्च किया गया था। विंडोज 3.0 की बात करें तो 1990 में लॉन्च किया गया था। विंडोज 95 की बात करें तो यहाँ उन्नीस सौ पचानवे में लॉन्च किया गया था। और विंडोज 98 की बात करें तो यह आपका उन्नीस सौ अट्ठानवे में लॉन्च किया गया था। विंडोज 2000 की बात करें तो यह आपका 2000 में ही लॉन्च किया गया था। अगर एक्सपी की बात करें तो यहाँ पर 2001 हो जाएगा। विस्टा की बात करें तो ये आपका 8 नवंबर 2006 को लॉन्च हुआ था। और विंडोज 7 जो काफ़ी पॉपुलर रहा है तो ये आपका 22 जुलाई 2009 को लॉन्च हुआ था। इसी प्रकार से विंडोज़ 8 की बात करें तो 1 अगस्त 2012 को लॉन्च हुआ था। विंडोज़ 8.1 की बात करें तो 27 अगस्त 2012 को लॉन्च हुआ था। और विंडोज़ 10 की बात करें तो 15 जुलाई 2015 को लॉन्च हुआ था, जो काफ़ी पॉपुलर है। और विंडोज़ 11 भी आ गया है जो 24 जून 2021 को लॉन्च हुआ था। तो ये सभी वर्जन आपके माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के हैं जो आपको याद होने चाहिए। विंडोज़ 8 में एक पॉइंट और नोट कर लेना है, विंडोज़ 8 के अंदर स्टार्ट बटन नहीं होता है, ये भी सवाल आपके एग्जाम में कई बार पूछ देते हैं। अगला सवाल है बायोस का फुल फॉर्म क्या होता है? बायोस का पूरा नाम आपको बताना है।
तो बायोस का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर पहला, basic input output system. BIOS का फुल फॉर्म होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। अगला सवाल आपको बताना है, OLX क्या है? What is OLX? OLX क्या है? ई कॉमर्स है, ई गवर्नमेंट, सोशल साइट या ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी। देखिए OLX एक ई कॉमर्स वेबसाइट है, ई कॉमर्स साइट है जो कि आती है सी टू सी के अंतर्गत, कस्टमर टू कस्टमर के अंतर्गत आपकी OLX website आती है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। इसी प्रकार से अगर देखें क्विकर, तो क्विकर की अगर बात करते हैं, ये भी आपका सी टू सी में ही आता है, सी टू सी में आता है। स्लाइड मास्टर को अप्लाई करने के लिए साइड बार के किस आइकन का प्रयोग करते हैं? Libreoffice Impress का सवाल है और Libreoffice Impress में आपने देखा होगा साइड बार, क्योंकि जितने भी आपके सॉफ्टवेयर हैं Libreoffice के, चाहे वो आपका Libreoffice Writer हो, चाहे Libreoffice Calc हो या Impress हो, सभी में साइड बार होता है, सभी में एक साइड बार होता है और उस साइड बार पर भी बहुत सारे आइकन होते हैं जिनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो इनका कहना है स्लाइड मास्टर को अप्लाई करने के लिए साइड बार के किस आइकन का प्रयोग आप करते हैं। यहां पर आंसर आपको बताना है, साइड बार में ही आपको बताना है, तो आंसर हो जाएगा मास्टर स्लाइड। साइड बार पर एक मास्टर स्लाइड का आइकन होता है, उस पर आपको क्लिक करना होता है। अगला सवाल है, who is the founder of bitcoin? Bitcoin के फाउंडर कौन है? बिटकॉइन क्या है? एक क्रिप्टो करेंसी है। बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर आधारित है। अब बिटकॉइन के फाउंडर पूछे गए हैं आपसे, क्या होगा इसमें राइट आंसर? और ये सवाल भी एग्जाम में काफी दिनों से लगभग हर बार पूछा ही जाता है। तो आंसर याद रखना है, यहाँ पर हो जाएगा Satoshi Nakamoto, option number C. ये बिटकॉइन के फाउंडर हैं, खोज करता है। अगला सवाल है, who is the founder of credit card? Credit card के फाउंडर कौन है? क्रेडिट कार्ड के फाउंडर आपको बताने हैं, इसमें कौन सा सही आंसर है। यहां पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जॉन विगिंस, ये क्रेडिट कार्ड के फाउंडर हैं। याद रखना है, ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल है, लाइट पेन किस प्रकार की इनपुट डिवाइस है? लाइट पेन किस प्रकार की इनपुट डिवाइस है? किस प्रकार की इनपुट डिवाइस है? यानी लाइट पेन इनपुट डिवाइस तो है, बट किस प्रकार की है? तो यहां पर देखो ऑप्शन में क्या दिया है, एक तो इनपुट डिवाइस ही दे दिया है, दूसरा पॉइंटिंग डिवाइस दिया है, तीसरा स्टोरेज दिया है, चौथा नन ऑफ these दिया है। तो आप समझ गए होंगे यहाँ पर सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी।
पॉइंटिंग डिवाइस है। देखिए जो इनपुट डिवाइस हैं ये आवश्यक नहीं है कि सभी पॉइंटिंग डिवाइस हों। जैसे अगर बात करते हैं माउस की, तो माउस एक इनपुट डिवाइस है, साथ ही साथ एक पॉइंटिंग डिवाइस भी है। बात करते हैं जॉयस्टिक की, तो एक इनपुट डिवाइस है, साथ ही साथ पॉइंटिंग डिवाइस भी है। बट अगर बात करें कीबोर्ड की, तो कीबोर्ड आपका एक इनपुट डिवाइस है बट पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। ठीक है, इसी प्रकार से बात करें अगर स्कैनर की, तो स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है बट पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। इसी प्रकार से बात करें अगर वेब कैमरा की, तो वेब कैमरा एक इनपुट डिवाइस तो है बट पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। तो पॉइंटिंग डिवाइस का मीन क्या है, मतलब क्या है कि जिस डिवाइस से आप किसी को पॉइंट करें, यानी कि जैसे आप यहाँ पर माउस का कर्सर देख पा रहे हैं, हम यहाँ पर जो भी ऑब्जेक्ट है उन पर क्लिक कर पा रहे हैं, तो ये एक प्रकार का पॉइंटिंग डिवाइस हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है जी टू जी का पूरा नाम क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होता है। तो जी टू जी का फुल फॉर्म आपको बताना है, क्या होगा इसमें सही जवाब। यहाँ पर हो जाएगा गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, ये फुल फॉर्म होता है जी टू जी का, तो याद रखना है। ठीक है, अगर आपसे पूछें जी टू ई का फुल फॉर्म बताओ तो क्या होगा, जी टू ई का full form government to employee हो जाएगा। ठीक है, अगर आपसे पूछें जी टू सी का फुल फॉर्म बताओ तो क्या हो जाएगा, गवर्नमेंट टू सिटीजन हो जाएगा। तो ये आपको फुल फॉर्म याद रखनी है। अगला सवाल है मेघदूत ऐप का इस्तेमाल किस उद्देश्य के लिए किया जाता है? बताओ, मेघदूत ऐप का इस्तेमाल किस उद्देश्य के लिए करते हैं? यहाँ पर हो जाएगा फॉर वेदर इंफॉर्मेशन, मौसम जानकारी के लिए मेघदूत एप्लीकेशन का इस्तेमाल किया जाता है। ये स्पेशली किसान भाइयों के लिए बनाया गया एक एप्लीकेशन है मेघदूत, जिसका इस्तेमाल मौसम की जानकारी के लिए किया जाता है। अगला सवाल है Libreoffice Calc में मिनिमम फंड साइज कितना होता है? Libreoffice Calc एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है, इसमें कम से कम कितना फंड साइज होता है मिनिमम? तो यहाँ पर आंसर हमारा हो जाएगा सिक्स, कम से कम यहाँ पे मिनिमम सिक्स होता है और मैक्सिमम भी आपका वही 96 होगा जो Writer में होता है, वही Calc में होगा और वही Impress में होगा। अगला सवाल है अमेजन डॉट इन एक है V to B, V to C, C to B या फिर नन ऑफ these. तो यहाँ पर अमेजॉन डॉट इन पूछा है किस कैटेगरी में आती है, ठीक है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा V to C, business to customer. ठीक है, how many digits in UPI pin, how many digits are there in UPI pin, तो आपको ये बताना है यूपीआई पिन में कितने डिजिट होते हैं, कुल कितने डिजिट होते हैं यूपीआई पिन में। यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है बताओ, यूपीआई का फुल फॉर्म आप लोग बताएं कमेंट बॉक्स में सबसे पहले क्या होता है।
यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस होता है, यूपीआई का मतलब यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस होता है। अब यहाँ पर अगर आपसे पूछें कि कितने पिन के अंदर डिजिट होते हैं यूपीआई में, तो चार से छः होते हैं, चार से लेकर के छः डिजिट होते हैं यूपीआई पिन में। ओके, याद रखना है आप सभी को। देखो अगला सवाल पूछा गया है, नैसकॉम का पूरा नाम क्या होगा? ठीक है, what is the full form of NASSCOM? तो इसका फुल फॉर्म आप सभी बताएंगे क्या होगा सही जवाब। यहां पर हो जाएगा national association of software and service companies, ये फुल फॉर्म होता है, तो सभी को याद रखना है। अगला सवाल पूछा गया है, Flipkart is the best example of dash. Flipkart dash का सबसे अच्छा उदाहरण है, सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। किसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है? ब्लॉगिंग का है, ई कॉमर्स का है, नेटवर्किंग का है, या फिर इसमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. बताइए। तो यहां पर क्या हो जाएगा? Option B, e commerce. Flipkart e commerce का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, सबसे अच्छा उदाहरण है। ठीक है, अगला सवाल है, Calc में cell A one comma B one comma C one तथा डी वन का मान क्रमशः वन कामा टू कामा थ्री व फोर है, जिसमें सी कॉलम हाइड है, तो sum A one colon D one का मान क्या होगा, इसकी वैल्यू क्या होगी? देखिए A one B one C one D one में क्रमशः वन टू थ्री फोर लिखा गया है, लेकिन यहां पर हुआ क्या, सी कॉलम को हाइड कर दिया गया है। ऐसे में आंसर हमारा क्या आएगा, A one colon D one का। ठीक है, तो सम का मतलब यहाँ पे हो जाएगा, सम का मतलब हो जाएगा यहाँ पे जोड़ देना, ए वन से लेकर डी वन को जोड़ देगा, बट जो हाइट है उसका क्या होगा, ये आपसे सवाल है। तो यहाँ पर आंसर बनेगा टेन, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या होगा, ये आपका वन है, इस वन को जोड़ा जाएगा, प्लस टू को जोड़ा जाएगा, प्लस थ्री को जोड़ा जाएगा, कितना हो गया थ्री और टू फाइव और एक सिक्स और प्लस आपका फोर को जोड़ा जाएगा, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। यानी कि जो आप सेल को, जो आप कॉलम को हाइड करेंगे उसका भी योग यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने, उसका भी योग आपका आपके सामने आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, जीएनयू की फुल फॉर्म क्या होती है? जीएनयू की फुल फॉर्म, और ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछा गया है आपसे, इसलिए आपको इसे पूरा अच्छे से देखना है और समझना है। जीएनयू की फुल फॉर्म क्या होती है? तो फुल फॉर्म होती है जीएनयू नॉट यूनिक्स, ये इसकी फुल फॉर्म है, आपको याद रखनी है। अगला सवाल है, Calc में बनी फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? जब आप किसी भी फाइल, जब आप Calc में कोई वर्क करते हैं तो वहां पर जो फाइल तैयार होती है उसका नाम यानी उसका एक्सटेंशन, जब आप Libreoffice Calc में कोई वर्क करते हैं, किसी फाइल को किसी नाम से सेव करते हैं तो उसका एक्सटेंशन क्या जुड़ जाएगा साथ में? Option B ODS, open document spreadsheet, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर, उसका एक्सटेंशन ओडीएस होता है।
एक मारुति कार एमआरएफ से टायर खरीदती है तो इसे क्या कहेंगे? आप बताओ। एक मारुति कार, एक मारुति कार कंपनी है, ठीक है, एक मारुति कार कंपनी है जो कि एमआरएफ कंपनी से टायर को परचेज करती है, खरीदती है। तो यहाँ पर तो एक मारुति कार है और यहाँ पर एक एमआरएफ टायर की कंपनी है और यहाँ पर एक मारुति कार की कंपनी है। तो ये टायर किससे ले रही है? एमआरएफ से। तो यहाँ पर ये किस श्रेणी में आएंगे? सी टू सी में आएंगे, वी टू सी में आएंगे, सी टू बी में आएंगे या फिर बी टू बी में आएंगे? बताइए। तो यहाँ पर आंसर होगा वी टू बी, ये बिजनेस टू बिजनेस में आएंगे, आपका हो जाएगा वी टू बी, ठीक है। और जब कोई कस्टमर, जब कोई कस्टमर किसी कंपनी से कुछ माल परचेज करता है, कोई प्रोडक्ट लेता है, तो वहां पर वी टू सी हो जाता है। अगला सवाल है, अभी तक मोबाइल के लिए कोई एंटीवायरस नहीं बना है, ये भी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। अभी तक मोबाइल फोन के लिए कोई भी एंटीवायरस नहीं बना है, क्या होगा इसका सही जवाब? तो ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि मोबाइल फोन के लिए भी बहुत सारे एंटीवायरस बने हैं, ठीक है, बहुत सारे एंटीवायरस हैं, फ्री भी हैं, पैड भी हैं, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी होगा, ये फॉल्स हो जाएगा। अगला सवाल है, बॉस भारत के द्वारा बनाया गया एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। V O double S BOSS Bharat के द्वारा बनाया गया एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो बिल्कुल सही ऑप्शन पहला हो जाएगा और इसका फुल फॉर्म होता है Bharat operating system solution, Bharat operating system solution. अगला सवाल, नाबार्ड के संस्थापक श्री वी शिवारमन हैं। नाबार्ड के संस्थापक श्री वी शिवारमन हैं, इसमें क्या होगा आपका राइट आंसर? ऑप्शन नंबर पहला होगा या फिर दूसरा? ट्रू फॉल्स में जवाब करना है। तो यहां पर हो जाएगा ट्रू, बिल्कुल सही है, नाबार्ड के संस्थापक हैं श्री वी शिवारमन। ओके, तो यहां पर फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आज की क्लास बस यहीं तक थी। उम्मीद करता हूं आप सभी को क्लास पसंद आई होगी। क्लास अच्छी लगी हो उसको लाइक करना है, शेयर करना है और जो साथी चैनल पर पहली बार हैं आप सभी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लेना है। कल सुबह मॉर्निंग में भी क्लास आपकी होगी। क्लास का समय होगा सेवन फोर्टी फाइव, सात बजकर पैंतालीस मिनट पर, सेवन फोर्टी फाइव ए एम पर ही क्लास आपको मिलेगी। तो सभी को सुबह मॉर्निंग में भी सात पैंतालीस पर क्लास को ज्वाइन करना है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, thank you, good night to all, bye bye.